hansi के mem ka baag में काटी जा रही अवैध कॉलोनी पर अब town and country planning का सिकंजा बढ़ता ही जा रहा है। डिस्ट्रिक्ट टाउन प्लानर hisar की तरफ से आज दो नोटिस सिविल अस्पताल के सामने काटी जा रही इस कॉलोनी पर चस्पा कर दिए गए। इनमें से एक notice the Hisar Indian cooperative house building society limited Hisar के प्रेसिडेंट सुरेश कुमार की मार्फत है, जबकि दूसरा नोटिस इसी सोसाइटी के सेक्रेटरी विजेंद्र कुमार के नाम से चस्पा किया गया है। Haryana development and regulation of urban areas act 1975 की धारा 10(2 के तहत दिए गए इस ताज़ा नोटिस में कहा गया है कि hansi के सिविल अस्पताल के सामने राधे विहार के नाम से जो कॉलोनी काटी जा रही है वो अनऑथराइज है। नोटिस का जवाब देने के लिए 28 जनवरी तक का समय दिया गया है। सूत्र बताते हैं कि ये तमाम प्रक्रिया मुकदमा दर्ज करवाने से पहले की कार्रवाई है। इससे पहले dtp hisar ने इन्हीं कॉलोनियों पर होर्डिंग लगाकर जनता को जागरूक किया था, जिसमें कहा गया था कि यहाँ प्लाट खरीदना और बेचना अवैध है और जनता को इससे बचना चाहिए। लेकिन dtp द्वारा होर्डिंग लगाने के कुछ घंटे बाद ही कॉलोनाइजर्स ने होर्डिंग उतार कर फेंक दिए थे। कॉलोनाइजर्स के इस दुस्साहस पर भी town and country planning विभाग ने संज्ञान लिया है और आपको बता दें कि जल्द ही इन्हीं अवैध कॉलोनियों पर बड़े और मजबूत होर्डिंग लगाए जाएंगे। बता दें कि town and country planning के निदेशक k makrand pandurang इस पूरी मुहिम पर नजर बनाए हुए हैं और हर कार्रवाई पर एक्शन टेकन रिपोर्ट भी ले रहे हैं। हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि k makrand pandurang 2007 बैच की आईएएस अफसर हैं और उनकी गिनती हरियाणा के बेहद ईमानदार अफसरों में होती है और ये उन्हीं की मेहरबानी है कि अवैध कॉलोनियों को लेकर वे सजग हैं, जागरूक हैं और कई निर्देश जारी कर चुके हैं और उन्हीं के निर्देशों की पालना में dtp hisar भी अब ठोक बजाकर कार्रवाई कर रहा है और नोटिस थमाए जा रहे हैं। Ekmat Post की इस मुहिम का असर ये हुआ कि लोग भी जागरूक हुए हैं और अब कॉलोनी काटने वाले इन लोगों से रिकॉर्ड मांगने लगे हैं। लोगों की इसी जागरूकता का नतीजा है कि इसी mem ka baag पर खसरा नंबर एक हज़ार अड़तीस बटे दो के मालिक सुनील जैन ने अफसरों को बाकायदा अपनी नौ कनाल दो मरला जमीन का हाउस टैक्स नंबर दिखाना पड़ा। जांच में पाया गया कि सुनील जैन 2015 में लोक अदालत से अपने पक्ष में फैसला करवा चुके थे, लिहाजा इस फैसले को किसी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता है और नगर परिषद में वो हाउस टैक्स जमा करवा रहे थे, इसलिए dtp की इस कार्रवाई से बच गए हैं। पिछले दिनों हमने आपको बताया था कि कुछ रास्तों की रजिस्ट्री भी करवा दी गई है और इसी कार्रवाई पर अब कुछ लोगों ने हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है और हमारे पास जो सूचना है वो ये है कि Punjab and Haryana high court में कंटेम्प्ट पिटीशन डाली गई है। इसके अलावा जीपीए यानी कि पावर ऑफ अटॉर्नी को लेकर भी मामला चल रहा है और जैसे ही नई जानकारियां इसमें आएंगी हम आपके सामने वो भी पेश करेंगे। आप देखते रहिए Ekmat Post.